क्या हुआ शिवा?
वो भाग गए। वो लंगूर नहीं हो सकते। वो इंसानों की तरह सोचते हैं, इंसानों की तरह अटैक करते हैं। कुछ तो राज है, हमें इन्हें पकड़ना होगा।
चित्रकार की चित्रकारी दुनिया पे पड़ेगी भारी। जाओ उस लड़के को पकड़ के ले आओ, इससे पहले कि उसे शक हो जाए तुम नकली हो और वो दूसरों को बता दे। जाओ। पूरे घर को तलाशो, जहां भी वो बच्चा दिखे बोरे में बंद करके ले चलो।
सुना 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 सुन।
लंगूर, बचाओ बचाओ!
मैं राग लंगूर सुनाता हूँ। ऐसा राग गाऊंगा कि ये मेरे भक्त हो जाएंगे। आ, लंगूर
क्या हुआ नानी? ये शोर कैसा था?
तीन लंगूर यहाँ आ गए थे।
लंगूर और यहाँ? अब तो उन्हें पकड़ने के लिए कुछ और ही करना होगा। लड्डू सिंह जी, आज ये लंगूर मेरे घर तक आ गया है। इसका मतलब ये नकली हैं। अब हमें इन लंगूरों के बॉस तक पहुंचना होगा। मेरे पास एक प्लान है।
Vedas सिटी एग्जीबिशन हॉल में शॉर्ट सर्किट होने से एसी खराब हो गया है, लाइट नहीं है, इसीलिए पेंटिंग एग्जीबिशन अब वीनस सिटी में होगा। कल सब painting by road Venus city भेज दिए जाएंगे। हम्म, अब्बा डब्बा चब्बा, ये अच्छी खबर है कि कल जब ट्रक पेंटिंग ले जा रहा हो तो तुम लोग गुलाब के फूलों वाली कैनवास पेंटिंग बदल देना, वो मेरी फेवरेट पेंटिंग है। और बाकी काम हम वीनस सिटी की सिक्योरिटी चेक करने के बाद करेंगे।
Okay boss.
Time for action.
लड्डू सिंह जी, वो बाइक पे जा रहे हैं, मुझे फॉलो करिए। ऊपर देखो अंकल, मैं यहाँ हूँ।
बॉस, वो लड़का है या मुसीबत, पीछा ही नहीं छोड़ता। यहां भी आ गया। चित्रकार की चित्रकारी दुनिया पे पड़ेगी भारी। आने दो,
मैं आ चुका हूँ, अब पुलिस भी आती होगी। लंगूर अंकल्स, अब तो गेटअप उतार दो।
संभालना, पेंटिंग को कुछ नहीं होना चाहिए। नहीं, उस पेंटिंग को नहीं टकराना। आ, आ, आ।
रुक जाओ! जानते भी हो ये पेंटिंग कितनी मेहनत से बनती है? जानते हो ये किस महान कलाकार ने बनाई है? कुछ आइडिया है? इससे लड़ रहे हो।
<laughs> सॉरी, पता नहीं था।
बस बस, और मार नहीं खा सकते। Sorry boss.
कोई बात नहीं, तुमने कोशिश तो की।
चित्रकार सिंह जी, आप एग्जीबिशन से पेंटिंग चुराते क्यों हैं? सिर्फ अपने घर में सजाने के लिए या फिर कहीं बेचने के लिए?
मैं चोरी नहीं करवाता, मैं पेंटिंग बदलवा देता हूं। मेरी बनाई हुई पेंटिंग लगा के ओरिजिनल अपने पास मंगवा लेता हूं।
वाह, आप खुद बनाते हैं वो पेंटिंग्स? यकीन नहीं होता, पहचानना ही मुश्किल है कि कौन सी ओरिजिनल है और कौन सी फेक।
फिर ये सब क्यों करते हैं? चोरी तो फिर भी आप करवा ही रहे हैं ना।
कुछ साल पहले की बात है, मेरी पेंटिंग को एक इंटरनेशनल एग्जीबिशन में रखने से मना कर दिया क्योंकि मैं नया पेंटर था और वहां सब बड़े पेंटर्स की पेंटिंग लगानी थी। मैं वो अपमान सह नहीं पाया।
तब से आपने लोगों को ये बताना शुरू किया कि आप कितने महान पेंटर हैं। कोई आपकी पेंटिंग और ओरिजिनल पेंटिंग में फर्क नहीं बता सकता।
यस, आज पूरी दुनिया में ना जाने कितनी मेरी पेंटिंग्स घूम रही है। उनको बनाने वाले को भी नहीं पता कि उसकी बनाई पेंटिंग मेरे पास है।
आप जैसे महान चित्रकार को तो मैं सैल्यूट करता हूँ।
काश ये इज्जत मुझे पहले मिली होती तो मैं ये सब नहीं करता। मैं पेंटर हूं, चोर नहीं। मैं चाहता हूं दुनिया जाने कि मैं कितना अच्छा पेंटर हूं।
सर, हम एक एग्जीबिशन सिर्फ आपके लिए लगाएंगे और पूरी दुनिया को बताएंगे कि आप कितने महान पेंटर हैं। क्यों Laddu Singh ji?
Oh yes yes yes, लेकिन अभी तो आपको जेल जाना होगा। <laughs> मैं आपकी सजा कम करवा दूंगा ताकि आप बाद में आराम से सिर्फ पेंटिंग करो और ओरिजिनल पेंटिंग करो, समझे? <laughs>
Thank you very much.
चित्रकार जी, ऐसी पेंटिंग बनाना, ऐसी पेंटिंग बनाना कि फिल्म वाले मेरी ये फोटो देख के मुझे हीरो बना दे।